व्रईर्वाइब गूर्वाएब आज़ हम प्रीं यूजिंग स्टेट्मिंट को देखते हैं इससे पहले के लेक्षर में हमने देखा था कि हमें कोई चीज को प्रिंट करना होता था कोई मैसेज कर तो हम लिगते था यहां पर मैसेज की के अंदर तो क्या वो मैसेच बारए को अधीज हरन्य तो हमें कोई कीव फिरीबिल को पूंच करना होता हम अधान थे म्किसे अधे जरीद कर देदी लेकिन आम तोर पर हम देखते हैं कि जो हमारे पास पूर्म सोते हैं जो मस्ताव के शोते हैं एक लीए फिर टूर अजय से उस्टपर में जिसमें पेशलिप निकलती कि वह इस जा 설क हे इसेग को स्कें हो Lords जो तो उसमें क्या अदर जो पैसे होते हैं एसमें कहाता है रूपीज लिख odpow and और फिर आपकी तरसके पार कॉस्ट लखे होते हैं अगराथ आपको बनाना और ऐसा बोगर्यम बनाना जिसके अंदर numbers को परिंट करना है नमबर को परिंट करना हो और इसके साथ आप शुरू में आखर में आपको खास किसम किया कोई करेक्टर्स लगाना चाह रहे हैं जैसर की आप चाहते हैं कि जो भी मिसल के तोप पर आपका अएसी नंबर है एना इसी नंबर है आपका 517-38-146 मिसाल के तो पर 7-8 तो आप इसकी रिक्वार्मेंट क्या है कि जो भी आप नंबर वैल्यू दें वो इसी फॉर्मेट के अंदर हो उसमें गया हो तीन नंबर के बाद एक डैश है फिर दो नंबर हो और फिर मिसाल के तो पर पांच नंबर हो तो यह डिफरेंट किसम की आपकी जुरुत पर सकती है आपको अपने नंबर को फॉर्मैट करने के लिए है तो उस सब चीजों के लिए हम क्या करते हैं हम फ्रिंड यूजिंग इसे इसकी सिंपल सी मिश्याहर देखते हैं अभ आए हम मिश्याहर यहां हम क्या है एक बिल है जो प्रिंट करना है फोर मिल की अब पर मिसाल के तो पर 20 रूपीज 30 रूपीज और दूसरे इन पुट लिया हमने बिल नॉम्बर 2 की अमोंट को लिया और इन बिल के अमोंट को हम प्रिंट कर रहे हैं जो चीज यहां देखने की है कि हम यहां कर कर रहे हैं हम लिखा है कोटेशन के तर आर ऐस है और चार यह नॉम्बर साइं है ठीक है पर स्लैश है और यह है और फिर अमोंट है तो अब इसका मतलब क्या है इससे हम क्या चाह रहे हैं इससे हम यह चाह रहे हैं कि जो हमारे पास अमांट प्रिंट हो उसमें सबसे पहले क्या है रूपीज लिखा हुआ है और आखर में क्या हो, slash और dash लिखा हो, और बीच में numbers है, क्योंकि यहां पर चार hash case आएंगे, चार numbers आएंगे, इसका मतलब है, अगर मैं 4200 लिखूँगा, amount 1 तो कैसे print होगी, वो ऐसे print होगी, रुपीस 4000, अगर मैं साथ कि तो मैं कोई ऐसा digit प्रिंट करूँ, जो तीन डिज में वो value आजी, क्योंकि आप 4 digits होगी है, 300, 300 करके ऐसे print होगी, और अगर 2 digits होगी, तो क्या हो, 20 करके डाश करके print होगी, लेकिन यहां पर क्या हो, एक space बच जाएगी, और यहां पर 2 space बच जाएगी, तो यहां पर in, in number signs का मकसद यह है, आईए आप इसको run करके देखते है तो सबसे पहरे हम bill number 1 की amount को डालते है, हमने लिखा 600, और bill number 2 की amount लिखे हमने 1000, अब देखें, अब जो उसको print होगी है, तो यहां पर print कैसे होगी, कि रूपीस के बाद क्या होगी है, यहां space लिखे आपको, 600 प्रिंट होगी है, और बाद में यह sign आ गया, जो हमने अपने प्रिंट यूजिंग स्टेट्मेंट में जो हमने दिये थे, और फिर गया रूपीस 1000 आ गया और बाद में यह वाले करेक्टर आ गया, तो यह है आपकी print यूजिंग स्टेट्मेंट, आए हम यहां पर अपना रेक्चर खसम करें,